हेलो फ्रेंड्स में हूँ अभी से गुपता और आप देख रहे हैं टेक्निकल टैक आज की इस वीडियो में में रिव्यू करूँगा इस मुल्टि फंक्शन ट्राइपोर्ट कीट के बारे में जैसे कि आप देख सकते हैं इस ट्राइपोर्ट को आप अलग-अलग तरिका से कर सकते हैं तो फिर चलिए इसे अन्बॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि इसकी बिल्ट क्वालिटी एंड डिजाइन कैसी है इस डिवाइस के साथ आपको मिलता है एक केरिंग पाूच जिसमें आप असानी से सारी कॉमपोनेंट्स केरी कर सकते हैं एक यूजर मेन्वेल भी आपको मिलता है जिसमें सारी यूजिंग आइट मैंसेन क्या हुआ है चार्जिंग के बल जिससे आप अपनी सेल्फी स्टिक को चार्ज कर सकते हैं इस ट्राइपोर्ट के साथ आपको मिलता है एक सेल्फी स्टिक भी लेकिन इसकी बिल्ट क्वालिटी एंड डिजाइन बहुत ही चीप लग रही है यह हमारा मोबाइल होल्डर जिसमें आप अपनी फोन को कनेक करके इस ट्राइपोर्ट में यूज कर सकते हैं इसके साथ साथ हमें मिलता है एक एक्स्ट्रा स्टेंड भी जिसे इस tripod में connect करके आप अपनी tripod की height को adjust भी कर सकते हैं और ये है हमारा tripod जिसमें आप अपनी phone को stand कर सकते हैं इसकी build quality and design बहुत ही अच्छी लग रही है हाला कि ये plastic body है लेकिन फिर भी ये बहुत ही strong है तो फिर चलिए हम अपनी phone को इस tripod पे connect कर लेते हैं और जैसे कि आप देख सकते हैं यहां से आप अपनी tripod को lock या फिर unlock भी कर सकते हैं हाला कि ये tripod made up of plastic है लेकिन इसकी build quality and design बहुत ही impressive है ये बहुत आफानी से 5.5 इंच का smartphone को handle कर लेता है वो भी without any problem अब चलिए इसे इसकी stand पे connect करके देखते हैं आप यहां से easily अपनी tripod को इस stand पे fix कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों इस stand को मैंने अभी expand नहीं किया है और without expanding आपका smartphone बिलकोल ही safe है और आप आसानी से अपनी वीडियो को suit कर सकते हैं जैसे कि आप सभी को पता है हर product पे कुछ advantages तो कुछ disadvantages भी होती है अगर आप अपनी tripod की stand को ज्यादा expand करते हैं तो आपका tripod जो है वो sick करना शुरू हो जाता है और आपकी phone को गिरने का भी खत्रा हो सकता है लेकिन अगर आप इस tripod को without expanding the stand यूज करते हैं तो फिर tension की कोई बात नहीं है आप आसानी से को भी वीडियो को shoot कर सकते हैं जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया कि इस tripod के साथ साथ आपको मिलता है एक selfie stick लेकिन इस selfie stick की build quality and design बिल्कुल ही cheap है अगर आप ये tripod selfie के लिए लेना चाहते है तो ये tripod में बिल्कुल आपको recommend नहीं करूंगा और अगर आप इस selfie stick को ignore करते तो फिर on that condition ये product one of the best and flexible है at this price range इस product का एक disadvantage ये है कि इसके साथ आपको कोई extra charger नहीं मिलता है जिससे आप अपनी selfie stick को charge कर सके इन future अगर आपको charge करना हो तो इसके साथ आपको मिलता है एक cable जिससे आप अपनी mobile के charger या फिर अपनी computer की USB cable पर लगा के भी charge कर सकते हैं अगर आपको भी ये tripod चाहिए तो इसका जो link के मेंने description section पर mention कर दिया है आप उस link टेक क्लिक करके इस tripod को आसानी से purchase कर सकते हैं तो फिर दोस्तों इसी के साथ में आप सभी से विजा लेता हो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद रहते हैं इस वीडियो को जरूर लाइक, share and comment करें और ऐसे ही interesting tech videos and reviews के लिए मेरा YouTube channel Technical Tech को सब्सक्राइब करें धन्यबाद